बोथ पहला एक फार्मर कोल एक डॉंकी हुंदा सी इस डॉंकी ने कई साल कम किता फार्मर दे कोल कणक दिया बोरियां लद लद के उमर हुंदे हुंदे डॉंकी दी ताकत काट हो चुकी सी जोदो उन्हों एसास होया कि उन्हों बोरियां नहीं चुकियां जान गिया वो फार्म छड के निकल गया स्वेरे स्वेरे और ताकत तनिरी मेरे एच पर मेरी सुरीली वास्ता है यूना मैं बर्मन जाके उते गानगा के पैसे कमावा रस्ते विच उन्हों सुत्ता हुया एक हाउंडोग मिलिया इधा रास्ते इच क्यों सो हो रहा है भाई मैं खून डॉग हाँ उमर बड़ी तस्पीड काट्ट हो गई खून में अपने मालिक नाल चिकारते नहीं जानदा फिर फिर क्यों ना तू मेरे नाल चल मैं बर्मन जा रहे हैं सिंगर बनन मेरा बैंड जाइन कर ले तू मैं मेंडोलेन बचावांगा ते तू ड्रम बचाएं हाउंडोग नू ए प्लान चंगा लगया अते ओ डॉंकी देनाल तुर पया थोड़ी दूर जानदे ही उनानू एक कारदी छत ते एक बिल्ली बैठी मिली वो बड़ी उदास लग रही सी की गल है बिल्ली रानी तु की आत्मा लग रही है की हो या उन बुड़ी हो गई हां मैं उन ना दा तेज पजेया जानदा है ना दंदा नाल कटेया जानदा है चूहे फड़ने छट के मैं फायर प्लेस ते अग सेक दी रहन दी हां टिली जे ही होके फिरता तैन्नु आना चैदा साडेनाल तु आडेनाल उसी जा कि थे रहे हो पर्मन ओते साड़ा एक बैंड होवेगा असी म्यूजिक वाले हां बिल्ली जेनरली चंगे मिजेशन सुन्देने तु हार्मोनी का बजा बैंड एच ए सुन्दे ही बिल्ली ने च्छाल मा ते बैंड जोइन कर लिता एना दे तिगड़ी एक फान विच्चो लंग रही सी उन्ना नू उथे कुकड दिसया जिडा खंबे ते बैठा कुकड कु कुकड कु कर रहा सी कुकड जी तु पैर हो गई है अज सवेरे अलारम नहीं बज़िया जी क्या कल संदे है ते मेरे मालिक ने कुई दोस्ता नो खाने ते बुलाया है ते ओ मेरा जिकन तंदूरी बना के खान वाले है ता यथे अटके क्यों पाज क्यों नहीं जान दे मैं जावा भी ते किथे अज लाज दे मेरा ते सोचे जी भर के कुकडु कु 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 करला है अज बसकर बसकर अपनी वाज एदा ना खर्च कर सद्दनाल बर्मन चल अची एक बैंड बना यहां ते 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 री स्ट्रॉंग वास पसंदाई मन्नू पुकड नो एप्लान चंगा लगया अटे उड़के उन्ना नाल तुर्पया मूरे मूरे बाकी तिन मगर मगर कुकड अज रात असी अजादी नाल सोवांगे जदो उठेंगे एक नवा कल थियार होगा सडेले सोन तो पहला कुकड उचलते कूद दे पेड़ते चड़ गया अते ओथों कुछ बेखिया मैनू एथे रोश ही नजर आ रही है लगदे कोल ही कोई का रहा है ता क्यों ना ओथे चलिया अपपा मैनू एथा जंगले सोन दी आरत नही है हाँ ओते शैनमनू एक कादी हड़ी मिल जाए खान लो ए चारो उस लाइट वल तुर पढ़े अते आखिर विच एक कार मिलिया उना लो सब तो लंबा सी डॉंकी ते उन्हें बारी विच्चों विखिया कि अंदर है कि की दिख रहा है अरे भाईयों कजब हो गया एथे एक बहुत वड़ा डाइनिंग टेबल है वा जी वा ता उस टेबल पे खान पीनती चीजा भी है हाई मेरा ता लाट अपग रही है चलो चलो धावा बोल देया रुको कुछ और भी है हाँ चार बंदूख वाले डकेत चड़े मज़े नाल खा भी रहने और खाना की वे खावांगे डकेत दा नाम सुन दे ही सब उदास होगे क्यों आना सी अननू एथे मैंनू एनी पुख लागरी सी चलो वापस जंगल नूँ एथे कुछ नहीं कर सकदे काश असी अने डकेता नू डरा सकदे अच्छा देखो एक तरीका है एननू पजानदा हों ट्यान नाम सुनो मेरी गर्ड़ इकदे उपर एक चड़ गए एचारों ते अचानक तो बारों नाल नाल गाण लगे एननी डरावनी अवाज बनी कि उन्नू सुन दे ही डकेता दे तुक्ते उड़ गए चारा ने मिलके बारी दो ते डोंकी ने जाल मारी हते अंदर तराम नाल पजोए जाल ले लेंगे पजोए थो पजोए बागो रे बागो उपनी बंदुकां उथे ही छट छुटके डकेत पज्जे जान बचाके आते ये चार यार बड़े खुश होए जिद्दा सोचे आसी ओधा ही होया हुन टेबल ते जिदा खाना सी ओधे उद्दे एट टुट पए खाना खाके सारे सोन गए थक्के हारे सी बिचारे सब लाइट्स बंद करके सो गए अद्दी रात हो चुकी सी डकेता ने विखिया के कार विच लाइट नहीं है उन्हाने अपने लंबु नूपे जया कार दे अंदर विखन लंबु अंदर गया तब बिलकुल हनेरा सी अते उन्हों रोश्नी चाही दी सी उन्हें माचिस वाली अते बिल्ली ने उदे उते च्छाल मारी उन्हें नुंद्रा मारीया ते हाउंड डॉग ने उदे पैरा ते वड़ेया शोर तो कब राके कुकड उठया अते जोर जोर नाल कुकड कु कुकड कु करन लगया जिद् तरिया ते कबर आया होया डकैत अपने दोस्ता दे कोल गया ते बोलिया ओय और उसकारे चार राक्षास ने ते उन्हें ने मेरते हमला भी किता डकैत सारे दुम दबाके पज्जे हो थो ते दुबारा कदी हो थे आन दी गल सोची भी नहीं साटे चार बर्मन मिजिशिन्स मों एक आर विल्कुल अपने कार वरगा लगया ते उन्हें ने सोची आ कि बर्मन जान दी की लोड है क्यूना असी सब एथे ही रहे ए चारों पूरी जिन्दगी एथे ही रहे गांदे बजालने होई बहुत समय पहला एक पैन प्रादी जोडी सी हैंसल एक ग्रेटल जदो ओ निक्के ज्वाक सी ओना दी मां मर गई सी ओ अपने बापुजी नाल जंगल विच एक चोपड़े विच रहन दे सी ओना दे बापुजी पैसे कमान वास्ते लकणियां कट दे सी ते ज्वाका दी तेक पाल वी कर दे सी काम दी खेचर ते ज्वाका दी तेक पाल तो तांग आके ओना ने एक बारी फेर व्या करन दा फैसला कित्ता ओना दी नवी बोटी बड़े अमीर कार दी सी उन्नानु चंगानी लगदा सी, कि ओ गरीबने ते चोपडे विच रहन्देने, ते उन्नानु अपने मत्रै ज्वाकातोवी नफ्रत सी, स्याला दे एक रात सोन तो पहला हैंसल ते ग्रेटलनु कुछ सुनाई दित्ता, उन्ना दे नवीमा उन्ना दे बापुनु कुछ बोल ज्याला विच गुजारा कीमे करांगे, खान दा समान गट पह जाओगा, एन्ना जुआकानु पजाओ, वड़ना असी सारे मर जावांगे उन्ना दे बापुने अवाज चुकी, तू जमावी पैस ना कर, कॉलनानु किते दूर लजाके छड़ दावांगे ऐस उनके ग्रेटल रोन लग पई, हैंसल ने उन्नु चुप कराया तू फिकर ना कर, ग्रेटल, अच्ची करदा रस्ता लब लांगे ओस राग हैंसल बार जाके, बहुत सारे निक्के निक्के रोडे हिस्से विच पर ले आया अगली सवेर ओसारे कारतों दूर जान लग गे उन्ना दे प्योने दसया, कि ओपिक्निक ते जारेने तुर्दे तुर्दे होली जेहे हैंसल रोडे डेग डेग के निशानी बना रहा सी शाम हुंदे हुंदे प्यों तेमा निकल गए ऐ कहके केओ खुन्ने आ जानगे परो कदी नी मुड़िये रात पेंदेई जंगली जानवरा दी अवास चार छपेरे गुंजन लग पई ऐ सब सुन सुन के हैंसल दे ग्रेटल उथे अग बोली बै गए गए जदो तक चन उपर नी आया उनों अपने सुटे होये रोडे आनू पाल बाल के कारुवाल तुर पई चंगा के ता हैंसल तु किन्ना से आना है जदो दोनों कार पोँचे पापुजी धिरान रह गए पर खुश भी होये ते मावी एद्दा वखारे सी जीवे ओवी खुश होये तिन दिन बाद उना दे मा ने फेर उना नू मगरो लान दी कोशिश किती ऐस बारी उना ने राथ नू दोना दे बुए पंद कर दिते ताकि हैंसल दोबारा रोडे चुकर ना जा सके पर हैंसल सी स्याना ऐस बारी जान दे होये उन्हें ब्रेट दे तोटे अपने खिस्से विच रख ले ते उना दे निशान बनोंदा गया दोपैर नू बहाने नाल मा पयो निकल गए फेर दोना नू छट गे उन्हा दे आणदी आस जदो मुख गय हैंसल ते ग्रेटल सूरज डूबन तो पहला तुरपै पर ऐस बारी उन्हान ब्रेट दे निशान नई मिलिये क्योकि सारी ब्रेट ता चिड़िया चुक गया सी ग्रेटल रो रही सी ते हैंसल वी लचार सी एस वारी एदोन्नों गुम गय ना खाणा ना पीणा ते जाननू मुसीवत वखरी ओ तेन दिन एदाही कुम दे रहे ते जे दिन उन्हानू एक पोद चिट्टी चिड़िद सी उन्हें एनानू गा के सुनाया ओस कड़ी अपनी पोख पुल के और स्चिड़िदे मगर-मगर गए ते पिछा करदे होए पहुँचे एक अजीब जेहे कारदे बाहर एस कारदी कंद प्रेड़ी सी छत केक दी ते बारियां बनिया सी टोफियां दिया ते हर पासे क्रीम ही क्रीम हैंसल ते ग्रेटर खुशी दे मारे कमले हो गए ओ अपनी सारी थकान पुल के उस कारवल गए जी में ये कुछ खान लई गए अंदरों एक अवाज आए ओए, कौन कट रहा है मेरे कारणू उन्ना नू भुहे उत्ते एक बोद प्यारी जीही दादी मा दिखी उन्ना ने उन्नू जो वी बाप्रया सी तस्या ता उन्ने दोन्ना नू अंदर बुला लेया कारद बाहर ते अंदर बिल्कुल वखरा सी अंदर हनेरा सी ते कुछ वी चंगा ने लग रहा सी पर पुखद सताय उन्ना दोना ने जादा सोचया नी उस जनानी ने उन्ना नू तरा तरा दिया चिजा खिलाईया एदा दिया वी जो पहला कदी नी खा दिया सी ते रात नू जिदे उते सुते ओ बिस्तरावी एना नरम स्वेरे उठे ता देखिया ओ जनानी किथे वी नई सी ओनू लबबन लगे दोनो ओथे ही ओना नू एक निक्का जेहा बुहा दिसे अंद्रों गए ता संदूक पार के खजाना पे आसी दोनों हेरान हो गए हैंसल होर कोणों देखना चान्दा सी ताहियों ओधी अवास फेर आए क्यों जी? की कर रहे हो? दोनों मुडे ता ओ चुडेल जमेही सामने खडी सी पता लगया कि ओ जनानी चुडेल सी जेडी ए ज्वाकानू अपने ते खाने विच लजान लई ललचा रई सी उन्नाने पजना चाया पर बुहा बंद सी चुडेल ने हैंसल नू पालना तो फडेया तेक पिंजरे विच सुट देता चुडेल ग्रेटल नू रसोई विच लेके गई तेरा प्राब पोत कमजोर है उन्नू मोटा करण वास्ते खाना वना मोटा ताजा होवेगा ता मैंनू उन्नू खान दा स्वाद आएगा पर तू कुछ ना खाई सिर्फ ओही खावेगा ग्रेटल नू ओधी गल मननी पई हैंसल सीता सैयाना उन्ने जुगत लगाई चुडेल नू उल्लू बनाण वास्ते हर राथ जदो चुडेल सो जान्दी सी ओ पिंजरे दे थल्ले एक टोया पुटदा सी चुडेल रोज स्वेरे देखदी सी के हैंसल मोटा होया के नहीं हैंसल कुछ वी खांदा ने सी सगों सारा खाणा टोय विच सुट रहा सी तुच्चे पासे चुडेल ग्रेटल नू ओर खाणा बनाण लई कह रही सी कई दिना तक एदाई चलदा रहा मोटा होए चाहे पतला होए आज ता मैं हैंसल पाईप बनाऊंगी ही उनने ग्रेटल नू कहा ओवन विच देख आटा माडा जेहा पकिया के नहीं वो डरी होई ता सी पर ग्रेटल अपने प्रावरगी स्यानी वी सी वो समझ गए के चुडेल उननू ओवन विच तक्का देंदी सोच रही सी मेरा सिर अंदर नहीं जा रहा आटा दिख नहीं रहा ग्रेटल बोली चुडेल ने आपपे अपना सिर अंदर किता मोके ते ग्रेटल ने सारा जोर लाके चुडेल नू अंदर सुट देता ते ओदा बुहा बंद कर देता ग्रेटल नू पता सी चाबिक कित्थे रखी है ओँ छेती छेती गई ते हैंसल नू कड़ेया ओवन विच्चो अग निकल के सारे कार विच पर गई सी ओदोवे ही ओथो निकल के जंगल वल पजय और कित्थे जाईए एं उन्णानू भी नहीं पता सी कुछ देर बाद उन्णानू एक दर्या मिल्या एक बड़ी जेही बत्तक ने उन्णानू ओधर्या पार कराया उन्नाने आसे पासे देखिया ता उन्नानू पता लगया ओ कित्थे ने ओ पज़े-पज़े कार्पोंचे जवाकानू देख प्यो बोध खुश होया रोंदे रोंदे प्यों ने उन्नानू दसेया कि जंगल विच छटके आन तो कुछ दिना बाद ही उन्ना दी मा अपने पेके चली गए ते उन्ने उन्नानू लबण दी बहुत कोशिश किती पर उ लबबे ही नहीं तोन्नों जुआग अपने प्यों नू एन्ना प्यार कर दे सी के उन्ना ने सब कुछ पुला दिता पर उपने प्यों लाई एक सर्प्राइज लेके आये सी उन्ना ने अपने खिसे विच्चों टेर सारे हीरे मोती कड़े जेडे उन्नू चुडेल दे कारविच मिले सी प्यो ये वेखके हैरान हो गया उन्ना दे परिवार नू पेर कदी कोई तकलीफ नहीं होई ते उ खुशी-खुशी रेन लगे कई साल पहला एक छोटे जहे शहर्च एक खिलोनिया वाला रेन्दा सी जीदा नाम जपेटो सी ओ लकडी दे खिलोने बणा के बेचदा सी ओन्नू जिन्दगी विच इकको दुख सी कि ओदा कोई जुआक नहीं सी एक दिन जंगल चोनू एक पेड़ दातना मिल्या जीदा खिलोने बणान वास्ते चंगा सी बिल्कुल सही है ये लकडी मैं एदनाल एक प्यारा जाब पुतला बनावांगा जपेटो ओ लकडी लेखे अपनी वर्क्शोप वालनू तुरपया ओनू टेबल उते रख के ओने ओदेनाल पुतला बनाणा शुरू किता अचानक तो कुछ अजीब होया एक आवाज आई ओस लकडी विच्चों पहला ता जपेटो चौक गया पर फेर ओनू लगया कि ओने गलत सुनेया ते ओने पुतला बनाणा चालू रख्या ते फेर ओई अवाज वापिस आई लगता है मैं सठिया गया मेरे कान बजन लगपेने जपेटो उने अपना कम चालू रख्या सब तो पहला पुतले दा चेरा बनया फेर ओदे हत ते पैर जपेटो दा पुतला पूरा बन गया उन्हों कुरसी ते रख के उन्हें सफाई किती उसी वेले उन्हों इक अवाज आई हेलो जपेटो ने आले द्वाले वेख्या पर उन्हों पुतले तो वगेर होर कोई नहीं दिसिया ते उन्हें अपना कम चालू रखिया थोड़े चीरा बाद पुतले ने कुरसी तो धल्ले छाल मारे ते उन्हों नचन लग पया ए वेख के जपेटो दसिर चक्कर खान लग पया अरे बाबरे इस पुतले इस ता जान है जपेटो ने उन्हों चुकिया उन्हों तो तेरा नाम पिनोकियो है बच्चे जपेटो दे पिनोकियों खुशी खुशी रेन लगके पिनोकियो दे स्कूल जान दा समय हो गया से पर जपेटो कोल ओधी स्टेशनरी वास्ते पैसे नहीं सी एस करके जपेटो ने अपना कोट बेच के ओधे पैसे पिनोकियों नू दे दिते पिनोकियों उन्हा पैसे आनाल स्कूल वल तुर्पया रस्ते विच सार या दुकाना ते लोकानू तकदा होया अचान को नू समने एक था ते खलवली जही दिसी की हो रहा है जानन वास्ते वो पीड़ दे विच चला गया ते असानी नाल दुझे पार पहुँच गया निका जहा सी न ओस पार सी एक रंग बिरंगा बड़ा सारा टेंट सरकस टेंट ओ थे एक जोकर टिकट लैन लई लोकानू सद्दा दे रहा सी पिनोक्योन विखणा सी के अंदर है की पर उस जोकर ने उनू रोक लेया ती केहा बिन पैसे दिते अंदर नहीं जा सक्दा तू पिनोक्योन उन्हा पैसे आदा चेता आया जेड़े जपैटोने उनू स्कूल वास्ते दिते सी पैसे हैगे मेरे कोल उन्हें ओ पैसे कड़े ते जोकर नू दे देते टेंट दे अंदर बड़ा मजा आ रहा सी उन्हें ओ थे कुछ पुथले वेखे जेडे स्टेज ते नच रहे सी वाउ ए दोनों भी लकड़ी देने पिनोक्यों भी स्टेज ते चड़के ओना नाल नचन लगपया पर ए ओ थे खलोते दर्शकानू नहीं पसान दाया सरकस्द मालेक जिड़ा उपरों पुतलेयानू दोर नाल नचा रहा सी बड़ा खुश होया एक जिन्दा पुतला वेख के बिना डोरी दा पुतला एस तो में एक पथेरा खमावांगा शोदे खतम हुंदे ही उने पिनोक्योंनू फड़या अते उनू बंदी बनालेया पिनोक्योंनू बड़ा दुख होया के उने जपेटों दी गल नहीं सुनी अते स्कूल नहीं गया ते ओ रोन लगपया पिनोक्योंनू इस तरह अफसोस कर दे हुए वेक एक फेरी ओथे आई तेनू अपने पापा दी गल मन नी चाहिए दी सी पर तेनू अपनी गलती दा एसास ता है एस करके मैं तेनू एथों कड़ूंगी पर वो ही गलती फेर ना करी पिनोक्यों बहुत खुश सी उनने अपने हंजू पुंजे पर हुन मेरे कोल कोई पैसे नहीं है मैं स्कूल की वें जावांगा फेरी ने जादू कित्ता ते पिनोक्यों ते हथ चुप पैसे आगए एना पैसे आदा गलत इस्तमाल ना करी हुन सिदा स्कूल जा फेरी ने उननू सरकंस्तों छुडा लेया खुशी नाल चुमदे गांदे पिनोक्यों स्कूल वल तुरुपेया उनू एना खुश वेक के चलाक लोमडी ते उधी दोस बावली बिल्ली उधी रस्ते विचा गए ते उस्तों पैसे ठगण दा प्लान बनाया कित्ते जा रहे है भाई एना चुमदे गंदे मैं अपने ले स्टेश्टरी खरिदन जा रहा हां एनने जहे पैसे अनाल की स्टेश्टरी खरिद लेंगा मैं तेनू बहुत जारा पैसे दे सकना मैंनू की करना होवेगा सानू ए पैसे दे असी एननू जादू दे खेत इच बीज देंगे फिर तो आडे कोल अपना धन वरिक्ष होएगा जद विजी करे जाके उत्थो पैसे तोड़ लिया करें पोले पाले पिनोक्योंने लोंबडी दी गल मान लेई ते उनू पैसे दे दित्ते पैसे लेखे लोंबडी ते बिल्ली उड़ंचू होगे पिनोक्योंनू परिशान वेख के फैरी फेर आई तो हल्ले तक स्कूल नहीं पुजया मैं जेडे पैसे दित्ते सी स्टेशनरी वास्ते ओ कित्थे ने फेरी नू पता सी कि उनने पैसे लोंबडी नू दे दित्ते ने उनने पिनोक्योंनू केहा मेरे नाल चूठ ना बोली वरना पनिश करांगी मैं फेर वी पिनोक्योंने चूठ बोलेया मैं स्टेशनरी खरीद ले पर स्कूल विच रख दित्ती एना बोल दे ही ओधी नक लंबी होन लगी की तू सच कह रहा है जीवे जीवे वो चूठ बोलदा गया ओधी नक होर लंबी हुन दी गई एनी लंबी किस सिरह लाना मुश्किल हो गया सी अरे रे एक ही हो रहा है फेर उने फेरी नुँ सच सच सब दस दित्ता के की होया सी पिनोक्यों ने सचाईदा रस्ता चुणिया एस करके फेरी ने उधी नक ठीक कर दिती मैं तेनू माफ कीता क्यूंकि तू सच बोले आ जादू नाल उन्ने ओ पैसे पिनोक्यों नु दे दिते चेड़े लोमडी ने ओदे तो लित्ते सी ते उन्नु समझाया की पैसे बरवाद ना करी फेर तों पैसे आनू हत्विच फडे पिनोक्यों चुमदे गांदे फेर अगे नू तुर्पया ते होड़े एक नवी मुसीवत सामने आई सरकस दा मालिक जिने ओनु बंदी बनाया सी ओ ओ ओ ते ही खड़ा सी सरकस वाला पिनोक्यों तो बहुत नराज सी क्योंकि ओ ओ तो पजगया सी ओ अनु पनिश करना चांदा सी उन्हें पिनोक्यों नू चक के समुंदर विच सुट दिता पिनोक्यों समुंदर विच डिगया था सैं पर डुबया नहीं ओ उत्ते ही रहा क्योंकि ओ लखड़ी दा बनया होया सी उन्हें उत्ते रहन विच बड़ा मजा आया ते उन्हें हत पेर मार के तैरना शुरू कर दिता ते ओ होली होली कंडेवल जान लगा ओई एं की होया? कित्थे हां मैं? पिनोक्योंने अचानक अपने आपनू एक हनेरी जेही थांते पाया आले द्वाले कुछ नजर नहीं आरे हासी असल विच पिनोक्योंनू एक बड़ी मच्छी ने निगल ले आसी ते हुनू ओ ओधे टेड़ दे अंदर सी दुझे पास से जपेटो पिनोक्यों दे चिंता कर रहा सी ते ओणनू लबबन बार निकलिया पिनोक्यों! पिनोक्यों! अखीर विच ओधे पहुँच गया जित्तों पिनोक्योंनू समुंदर विच सुटेया गया सी ओधे मच्छवारेया तो पुछेया कि मेरा पुतर दिसिया किते तो आनू एक मच्छवारेनू पता सी ओस मुंडे दे बारे उननी केहा कि ओ समुंदर विच डिग गया सी। जपेटों ने ओना को लो मदद मंगी। ओना नू पता सी कि जपेटों एक चंगा बंदा है। ओ तयार हो गये ओधी मदद ले। जपेटों नू ओना ने एक निक्की किष्थी दे दित्ती। पिनोक्यों नू बचान वास्ते। जपेटों किष्थी लेके समुंदर विच जान लग पया। थोड़ी देर बाद एक प्यंकर तुफान आ गया। एस निक्की जही किष्थी तो उनना बढ़ियां बढ़ियां लेरा दा सामना नहीं कित्ता गया। ते ओ डुब गया। ते जपेटों अचानक समुंदर दे प बड़ी मच्छी ने पिनोक्यों नू निगल लेया सी। उनने ही जपेटों नूवी निगल लेया। जपेटों ओदे गले विच्चों उतर के सिद्धा टेडविच डिगया। ते उननू एक जुआक दे रोन दी आवाज आई। उनने ए आवाज एकदम पच्छान लेई। पिनोक्यों मेरे बच्चे तुम मिल गया आखिर किन्ना परिशान सी मैं। अपने पापा दी आवाज सुनके पिनोक्यों रोन्दे होए उनना नू गले मिलिया। सोरी पापा मैं तुआड़ी गल नहीं मननी। मनू माफ करदो उन्तो मैं हमेशा तुआड़ी गल मननागा। सुन्दा। हर रोज वो स्कूल जान्दा। ते स्कूल तो बाद पापा दी मदद करदा। फेरी ने वेखिया कि पिनोक्यों ने अपने आपनू किन्ना चंगा जुआक बनाया। ते उन्नू इनाम देन दी सोची। एक रात जदो पिनोक्यों सो रहा सी। फेरी ने पिनोक्यों उते जादू कीता। स्वेरा हुंदे ही पिनोक्यों स्कूल जान ले, त्यार हुन वास्ते उठेया। उठदे समय उन्नू महसूस होया कि कुछ वखरा है। उन्ने अपने हत वेखे, फेर बाकी शरीर नू वेख्या। ओ चौक गया। ओ हुन लकडी दा नहीं रहा। ओ सार्या मनूखा वरगा सी, ओ दादी चमडी सी, ओ छाल मारके अपने पापा को उल गया। पापा, पापा, मैंनू वेखो। अपने पुत्तर नू पूरी तरह इंसान बणिया वेख, जपेटो बहुत खुश होया। अरे वा, हुन तु पूरी तरह मेरा पुत्तर है।